नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिलाष पाटिल और मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल GAME OF CANDLES में। तो आज आपको फिर से एक साइकोलॉजिकल बात बताऊंगा, फिर से एक रियलिटी बताऊंगा जो मैंने खुद एक्सपीरियंस की है। तो बात यह है कि सबसे इम्पॉर्टेंट है, अगर TRADING में बोलिए, बोल लीजिए या फिर आपके लाइफ में बोल लीजिए, सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है पता है? एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन ये ऐसी चीज़ है जो हर यानी लाइफ में आप कुछ भी कर रहे होंगे, कुछ भी कर रहे होंगे, TRADING नहीं, आप खुद के रियल लाइफ एग्जांपल्स देख लीजिए, आपको एग्जीक्यूशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। आप एग्जांपल के तौर पे समझाना चाहूँगा, एक कोई भी स्टूडेंट पकड़ लीजिए या फिर कोई, अ, जो मिडल क्लास जो भी स्ट्रगल कर रहा है लाइफ में उसको पकड़ लीजिए, उसको पता नहीं होता है कि वो लाइफ में क्या कर रहा है, या फिर उसको पता नहीं होता है कि अगर मैं स्टूडेंट को पता नहीं होता है कि मैं अगर पढ़ाई कर लूँगा तो टॉपर आ जाऊँगा, या फिर एक आधे इसको पकड़ लीजिए पर्सन को जो जिसको पता नहीं है लाइफ में क्या करना चाहिए, उसको पता नहीं है कि, अ, एक आधा कोई अगर चाय वाला अगर अमीर बन सकता है, करोड़ों रुपए कमा सकता है, तो मैं भी कल चाय की शॉप चालू कर दूँ और मैं भी करोड़पति बन जाऊँ। बट इन सब के बीच में डिफरेंस क्या है, यानी सीक्रेट नाम की चीज़ क्या है, वो है एग्जीक्यूशन। आइडिया इंपॉर्टेंट नहीं है, वो बात को करना इंपॉर्टेंट नहीं है, मीन्स एग्जीक्यूशन इंपॉर्टेंट है, यानी मीन्स कौन से ढंग से आप करते हो वो चीज़ को और कैसे करते हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी ये, ये दुनिया में अभी ऐसा, ऐसा समय चल रहा है कि आपको, अ, सीक्रेट नाम की कोई चीज़ ही नहीं बची है सक्सेस के लिए। सक्सेस पाने के लिए सबको पता है करना क्या है, बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या आती है पता है? एग्जीक्यूशन। एग्जाम्पल और एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, फिर पॉइंट पे आऊँगा कि एक जिम में अगर, अगर आपको बोल दिया जाए कि आप कंटिन्यूसली अगर छः महीने जिम चले गए तो आपको भी पता है आपकी बॉडी बन जाएगी, आप, आप फिट हो जाओगे। तो पर वो छः महीने कौन जा पाता है या फिर छः महीने सुबह कौन उठ के उठ सकता है? तो वो जो उठेगा, जो सुबह जिम में जाएगा और रेगुलर जाएगा, उसकी ही बॉडी बनेगी ना। तो एग्जीक्यूशन यानी ये इम्पो-, इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सिर्फ आपको ये पता होना ज़रूरी नहीं है कि मुझे जिम जाने से बॉडी बन जाएगी, आपको रोज़ डेली जाना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। तो ये हर कोई क्यों नाइन्टी परसेंट लोग फेल हो जाते हैं और क्यों लोग सक्सेसफुल नहीं होते अपने लाइफ में, तो उस, उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न यही है कि एग्जीक्यूट नहीं कर पाते कोई भी चीज़ को। एक स्टूडेंट को पढ़ाई करने के लिए अगर बोल दिया जाए तो वो बोल देगा कि, अ, उसको पता है कि इतना मैं पढ़ लूँगा तो मैं पास हो जाऊँगा, फिर, फिर भी वो पढ़ नहीं पाता या फिर टॉपर नहीं आ पाता है क्योंकि एग्जीक्यूट नहीं पर कर पाता है जो भी कुछ है। तो ये थोड़ा लंबा हो गया मेरा एक्सप्लेनेशन, बस समझने की कोशिश कीजिए, ये TRADING से बहुत इंपॉर्टेंट है, TRADING से रिलेटेड है ये पॉइंट। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि आप, आप खुद को ही पूछिए, आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस पता नहीं है, आपको ट्रेंड लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होते हैं पता नहीं है, आपको सीधा प्राइस एक्शन पता नहीं है, आपको चार्ट कैसे रीड करते हैं पता नहीं है, आपको पता नहीं है RISK MANAGEMENT क्या होता है। या मुझे तो इतने सारे कमेंट्स आए वीडियोस पे, इतने सारा मुझे देखने को मिला कि उसमें लोगों को मुझे ये समझ में आया कि लोगों को पता है सब कुछ। लोग खुद मुझे कमेंट करके बोल रहे थे ये सच्चाई है, ये डिसिप्लिन को ही फॉलो करना चाहिए या फिर PSYCHOLOGY को ही फॉलो करना चाहिए, सब सबने बोला। तो फिर भी क्यों एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे, क्यों क्यों डिसिप्लिन को फॉलो नहीं कर पा रहे, क्यों उनके PSYCHOLOGY को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, क्यों उनके इमोशंस पे वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे, क्योंकि एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहे। और एग्जीक्यूशन के बिना आपको कोई भी सक्सेसफुल आपके लाइफ में बोलिए, वो आपको कोई भी एग्जीक्यूट खुद के हाथ से अपने को खुद को ही करना पड़ेगा, वो कोई भी नहीं करवा सकता। हर किसी को पता है सादा बेसिक, जिसको वन ईयर के ऊपर हो गया उनको टेक्निकल एनालिसिस वगैरह सब पता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस पता है, बट वो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे आने के बाद वो कैसे एक्ट करते, एंट्री कहाँ लेते, एग्जिट कहाँ लेते, वो उनके ऊपर डिपेंड करेगा। और ये सब बातों को एक्सपीरियंस करने के बाद आज जो मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा वो सोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो सोल्यूशन ये है कि सब कुछ पता तो लग गया आपको, ये भी पता लग गया कि मुझे एक्सपीरियंस एग्जीक्यूट करना पड़ेगा खुद होके ही, तो अब करना क्या है। अब सीधा सीधी एक बात समझ लीजिए, जो है वो सीधा बोलूँगा, यानी सीधा आपको रास्ता दिखाने की कोशिश करूँगा कि यही राह पे आपको चलना है। अब एकदम बिगनर व्यक्ति के लिए बोलूँगा कि अगर आप एकदम बिगनर हो तो पहले तो सब सीख लीजिए कि चार्ट्स होते क्या है, कैसे मार्केट वर्क करता है, ऑप्शंस होता क्या है, ऑप्शंस की छोटी-छोटी बातें होती क्या है, सब सब सीख लीजिए पहले, यानी एक गाड़ी को सीखने के जैसा। अब गाड़ी सीख ली, सब पता चल गया, इसको गियर बोलते हैं, इसको क्लच बोलते हैं, सब कुछ पता चल गया। अब चलाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, उस पर प्रैक्टिस। तो TRADING में भी सेम आपको वो सब सीखने के बाद क्या करना पड़ेगा, खुद होके प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अब प्रैक्टिस करने के लिए क्या लगेगा, सबसे बड़ा रीज़न यहाँ पे मार्केट में ये है फेल होने का 90% लोगों का, क्योंकि यहाँ पे पैसे से काम बनता है। क्योंकि अगर आप अगर सीखना चाहते हो तो यहाँ पे आपको पैसा देना पड़ता है, आपका होता है लॉस, और यहाँ पे हर कोई वो लॉस अफोर्ड नहीं कर सकता, हर किसी का फैमिली background वैसा नहीं होता, हर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता हर महीने उसमें पैसे डाले और मैं प्रैक्टिस करूँ। तो एक ही सलाह रहेगी मेरी, पहले तो सीख लीजिए, उसके बाद खुद को ऐसा बोल दीजिए कि मैं मंथली मैं इतना ही अमाउंट डालूंगा, यानी जितना मैं अफोर्ड कर सकता हूँ। हर महीने अगर मैंने लॉस भी कर लिया, एक साल दो साल, अगर मैंने खुद रोज़ हर महीने में इतना पैसा लॉस भी करता हूँ तो मेरे फैमिली को कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा।
तभी जाके आप मार्केट में टिक पाओगे, क्योंकि मार्केट में टिकना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक फिक्स कर लीजिए कि मैं दस ही हज़ार अमाउंट डालूंगा या बीस ही हज़ार अमाउंट डालूंगा, जो आप मंथली अफोर्ड कर सकते हैं। तो आज आपने एक तारीख को अगर मंथली दस हज़ार रुपये डाले तो आप ऐसा समझ लीजिए कि एक रूल बना लीजिए कि पूरा मंथ आप एक दिन में उड़ा दीजिए, पहले तारीख को ही उड़ा दीजिए, वो अकाउंट ब्लो कर दीजिए, बट आप तीस तारीख तक पैसे नहीं डालेंगे। फिर सेकंड मंथ में एक तारीख को फिर से आप पैसे डालोगे, उसके बाद अगले मंथ में एक तारीख को फिर से डालोगे। अगर बीच में अकाउंट आप कितने दिन टिकाते हो वो पैसा, वो आपकी हो जाएगी प्रैक्टिस, और फिर आप सीखोगे एग्जीक्यूशन। एग्जीक्यूशन यानी बोलने का मतलब यह है कि अगर आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस पता है, पर हर दिन हर सबको पता है, सपोर्ट सबको दिखता है, रेजिस्टेंस सबको दिखता है, बट वहाँ पे ऑन द स्पॉट सोचना क्या है, एंट्री कब करनी है, तुरंत एग्जिट कब होना है, लॉन्ग होल्ड कब करना है, प्रॉफिट कब, जो भी कुछ उसमें जब बातें होगी ना, वो आपको खुद मार्केट सिखाएगा। और ये, ये चीज़ के नाम पे लोग बहुत कुछ अलग-अलग स्ट्रैटेजीज बताते हैं, बहुत कुछ अलग-अलग इंडिकेटर्स बताते हैं, कुछ सॉफ्टवेयर्स बताते हैं। ये सब गलत चीज़ है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। खुद ही एग्जीक्यूट करना पड़ेगा आपको, तभी आप प्रॉफिटेबल बनोगे। और यहाँ पे आपको रूल्स, डिसिप्लिन, ये जो चीज़ें हैं ना, वो तो सबको पता है, मुझे पता है, पर सच में वही चीज़ है जो आपको ये इस मार्केट में, इस TRADING में आपको सक्सेसफुल बनाएगी। तो एग्जीक्यूशन का मीनिंग आपको समझ में आ गया होगा कि कितना इम्पोर्टेंट है जो मैं बता रहा हूँ कि अगर आपको मार्केट में टिकना है तो एक रूल बना दीजिए कि हर महीने सिर्फ छोटा सा अमाउंट जो फैमिली अफोर्ड कर सकती है, आप अफोर्ड कर सकते हो, वो डालिए और उसके ऊपर आप सिर्फ प्रैक्टिस कीजिए। मार्केट अपने आप आपको धीरे-धीरे सब कुछ सिखाएगा, क्योंकि सबको दिख रहा है ट्रेंड लाइन, सबको दिख रहा है स्टॉप लॉस, सबको दिख रहा है ब्रेकआउट, तो फिर सब प्रॉफिटेबल क्यों नहीं हो रहे, इतना ईजी क्यों नहीं? क्योंकि एग्जीक्यूशन पे। और ये छोटी-छोटी एग्जीक्यूशन वाली बातें हैं ना, मैं आगे आपको और डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा, कुछ लाइव ट्रेड्स के द्वारा समझाने की कोशिश करूँगा, लाइव मार्केट में बताने की कोशिश करूँगा कि यहाँ पे एंट्री क्यों लेते, यहाँ पे आज फिन निफ्टी इतना सादा सिंपल एनालिसिस था, दो ग्यारह बजे के बाद मैंने अपडेट वीडियो डाला भी था, तो उसमें भी मैंने बताया था कि फिन निफ्टी यहाँ पे आ सकता है, बैंक निफ्टी यहाँ पे आ सकता है, या ये ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन ले रहा है। फिर भी ये दिखने के बाद भी कुछ लोग एग्जीक्यूट कर पाए होंगे, या फिर मैं भी कभी-कभी एग्जीक्यूट नहीं कर पाता हूँ। क्यों? क्योंकि बहुत से साइकोलॉजिकल बातें आती है और ये कैसे दूर होंगी इसका कोई दवाई नहीं है, इसको आपको सिर्फ प्रैक्टिस ही करनी पड़ेगी, सिर्फ प्रैक्टिस। मार्केट आपको खुद ही सिखाएगा। सिर्फ आपको मार्केट में टिकने के लिए क्या करना है, छोटे अमाउंट से पहले सीखना है। जब तक आपका वो कैपिटल आप डबल या टिबल या फिर बचा ही नहीं लेते, पहला स्टेप आपका ये होना चाहिए कि आप बचा लो कैपिटल को बस। जब आप बचाना सीख जाओगे कैपिटल को, ऑटोमेटिकली आप ग्रो करना चालू कर दोगे। बस आपके जो दस हज़ार आपने डाले वो आपको सिर्फ टिकाना है बस। और एक और एक बात बोलना चाहूँगा, एक दिन का गेम ये नहीं है।
ये जो गेम है वो धीरे धीरे, यानी ऐसा समझ ले टेस्ट मैच है, ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं है, तो धीरे धीरे आपको थोड़ा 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 ही करना है। जो तो भी आगे जाके मैं आपके, आपको रूल्स या फिर डिटेल में और साइकोलॉजिकल वीडियोस बताऊंगा। बट ये रियली रियलिटी को अगर आप मानते होंगे कि जो मैंने आज पॉइंट बताया कि एग्जीक्यूशन, और ये एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूट करना, अब मैं आपको बोल देता हूँ कि सक्सेस होने के लिए चाय की दुकान डाल दो या फिर जिम में चले जाओ, तो क्यों नहीं कर पा रहे लोग? सबको पता है क्या करना चाहिए, फिर भी क्यों नहीं पर कर पा रहे लोग? क्योंकि एग्जीक्यूशन पार्ट जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो आता है, वो डेवलप होता है प्रैक्टिस से, वो प्रैक्टिस से ही डेवलप होता है। हर कोई विराट कोहली नहीं बन सकता, क्यों? तो वो उन्होंने जो मेहनत की है, उन्होंने जो, और यहाँ पे अगर आप ट्रेड भी लेते हो तो आपको, और अभी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो और कुछ साइकोलॉजिकल बातें बताने की कोशिश करूँगा कि कैसे ट्रेड के वक्त इमोशंस लेस हो जाए, कैसे अपने इमोशंस को डर, यानी जो ट्रेड है उसमें से इमोशंस को कैसे दूर करे, फियरलेसली कैसे TRADING करे जिसमें डर पूरा तरह से ख़त्म हो जाता है, और कैसे अपने ट्रेड्स को ऐसे छोड़ दीजिए कि तो अब यानी ऐसा एग्जीक्यूशन के करे कि जहाँ पे आपको इमोशंस ही नहीं रहे। तो ये टाइप के भी वीडियो मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे PSYCHOLOGY पर वर्क किया जा सकता है। तो अभी तक के लिए अगर वीडियो थोड़ा फार भी समझ में आया होगा या फिर कुछ भी अच्छा लगा होगा वीडियो में या सही लगी होंगी मेरी बात, तो कमेंट करके बता दीजिएगा और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसा साइकोलॉजिकल कंटेंट मैं आपके लिए लाता रहूँगा, ठीक है। और पिछले वाले जो पार्ट है थ्री टू वन वाला, वो अगर देखा नहीं होगा तो वो भी आप देख सकते हैं। अगर चैनल पे नए होंगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, आपके दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।